हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। और जैसा कि आप लोग देख सकते हो, we are in our new studio space. जैसा कि मैंने मेंशन किया था अपने लास्ट वीडियो में कि we are shifting to a new studio space, तो शिफ्टिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। मैंने जितना सोचा था उससे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया इस पूरे प्रोसेस में। मैं चाहता था कि लास्ट वीडियो के बाद हमारा जो नेक्स्ट वीडियो हो वो स्टूडियो टूर का हो, बट थोड़ी बहुत चीज़ें अभी भी सेटल डाउन होना बाकी है। एंड वो सारी चीज़ें होते ही मैं आपके लिए लेके आ जाऊंगा एक fresh new studio tour, but उसमें और थोड़ा टाइम लगेगा। तो मैंने सोचा इन द मीन टाइम हमारे जो रेगुलर वीडियोज़ है वो आते रहे, तो इसीलिए मैं आज लेके आया हूँ आपके लिए तीन ऐसे graphic design आइडियाज़ जो आप अभी ट्राई कर सकते हो, बहुत ही क्रिएटिव है, जो मुझे लगता है आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे क्रिएटिव डिज़ाइंस बनाने में। और तीनों ही डिज़ाइन टेक्निक्स टाइपोग्राफी से रिलेटेड है, जो कि मेरा फेवरेट टॉपिक है, तो बहुत मज़ा आने वाला है। इन डिज़ाइंस को हम क्रिएट करेंगे इलस्ट्रेटर और photoshop दोनों ही यूज़ करके, तो बहुत सारी नई चीज़ें आपको सीखने मिलेंगी। तो इसी के साथ चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, यहाँ पर है हम लोग अडोबी इलस्ट्रेटर में और यहाँ पर मैंने एक न्यू कॉम्पोजिशन या एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट किया है 2000 बाय 2000 पिक्सल्स का, और एक टेक्स्ट टाइप कर लिया है या एक अल्फ़ाबेट टाइप कर लिया है। आप कोई भी अल्फ़ाबेट या फॉन्ट यूज़ कर सकते हो, बट जितना क्रिएटिव फॉन्ट हो ये इफेक्ट उतना ही अच्छा दिखेगा। और जो फॉन्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है Senmoly कैलिगन। आपको डिस्क्रिप्शन में इस फॉन्ट की लिंक मैं दे दूंगा, तो डाउनलोड कर सकते हो सेम फॉन्ट। अगर चाहो तो कोई और भी फॉन्ट के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। तो आपको टाइप कर लेना है, ठीक है। फिर मैं जाऊंगा इफेक्ट में, ब्लर एंड रेडियल ब्लर, और रेडियल ब्लर की अमाउंट मैं रखूंगा 10। मेक श्योर करना है कि ब्लर मेथड स्पिन पे सेट हो और क्वालिटी बेस्ट पर हो। क्लिक करेंगे ओके पर। ये कुछ सेकंड्स लेगा अप्लाई होने के लिए, डिपेंडिंग कि आपका कंप्यूटर कितना अच्छा ग्राफिक कार्ड आपके कंप्यूटर में लगा हुआ है। So there we go, this is the look. और फिर इसे सिलेक्ट करूंगा, जाएंगे ऑब्जेक्ट में एंड करेंगे इसे रास्टराइज। ये आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ही रहने देना, कोई भी छेड़छाड़ इसमें नहीं करना बिल्कुल भी। प्रेस करेंगे ओके। फिर हम जाएंगे इफेक्ट में एंड स्केच, एंड यहाँ पर आपको मिल जाएगा ये क्रोम इफेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे एंड थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं। एंड there you go. यहाँ पर आपको दो सेटिंग्स मिलती है, डिटेल एंड स्मूथनेस की। या आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो आपको कितना स्मूथनेस या कितना डिटेल चाहिए। मेरे हिसाब से डिटेल 6 पे सही है और स्मूथनेस 10 पे सही है। अगर आपको थोड़ा सा रफ क्रोम इफेक्ट चाहिए तो आप स्मूथनेस को कम कर सकते हो। इस एरिया में आप देख सकते हो थोड़ा सा रफ लुक हमें मिल जाता है, तो 10 नहीं रखते, चलिए रखते हैं अराउंड 8 और 9, ताकि थोड़े से जो इम्परफेक्शंस है वो मेंटेन रहे। एंड क्लिक करेंगे ओके पर, और ये मिल जाता है हमें ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्रोम इफेक्ट। अब इसे आप जैसे भी चाहो यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर ना आपको हो सकता है कि एक दिक्कत हो, जैसे कि यहाँ पर अगर मैं कोई और फॉन्ट लूँ, सॉरी और फॉन्ट नहीं और अल्फ़ाबेट लूँ, जैसे कि मान लीजिए मैं एक्स लेता हूँ, ठीक है, इस पर भी मैं जाऊँगा effect, blur and radial blur, okay.
फिर मैं जाऊँगा object, rasterize, okay, effect, sketch and chrome. तो अगर मैं जूम आउट करूँ माइनस बटन पे क्लिक करके, यहाँ पर हमें कुछ आर्टिफैक्ट्स देखने मिल जाता है। तो अगर मैं डिटेल को कम करूँ तो वो आर्टिफैक्ट्स निकल जाएंगे, बट हमारा जो क्रोम है उसके डिटेल्स भी काफ़ी कम हो जाएंगे। तो इससे मैं रखता हूँ यहाँ पर, जहाँ पर डिटेल्स भी मेंटेन रहे और ये जो आर्टिफैक्ट्स है वो भी थोड़े से ही रहे या कम रहे। क्लिक करेंगे ओके पर, और इन्हें निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, आपको सिलेक्ट करना है, कंट्रोल सी करेंगे कॉपी करने के लिए। मैं ओपन करूँगा photoshop, एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लेते हैं। इसे मैं नाम दे दूँगा tutorial, विद रख दूंगा 2560 एंड हाइट भी 2560, रेजोल्यूशन 300। वैसे 72 के साथ भी काम चल जाता है, बट जस्ट आदत है। तो कंट्रोल वी पेस्ट करेंगे, इससे मेक श्योर करना है कि स्मार्ट ऑब्जेक्ट पर हो, ओके। एंड यहाँ पर मैं ऐड कर दूंगा इस तरीके से हमारा जो अल्फ़ाबेट है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जाकर एक लेयर मास्क क्रिएट कर देना है और लेयर मास्क क्रिएट करने के बाद मैं सिलेक्ट करूँगा ब्रश, बी प्रेस भी कर सकते हो ब्रश टूल सिलेक्ट करने के लिए। साइज़ मैं काफ़ी छोटी कर दूंगा और हार्डनेस 100% पर रखेंगे और मेक श्योर करना है कि फोरग्राउंड कलर ब्लैक हो और इसे मैं बस इरेज करूँगा। तो इरेज करने के लिए मैं इसे यहाँ पर क्लिक करूँगा, शिफ्ट होल्ड करूँगा और यहाँ पर क्लिक करूँगा, बस इसी तरीके से सेम मैं यहाँ पर कर लूँगा, फिर यहाँ पर भी। और इसी टेक्निक को यूज़ करके ये जो आर्टिफैक्ट्स है ये सारे मैं इरेज कर लूँगा। अगर आप चाहो तो मैनुअली भी, मतलब डायरेक्टली आप डायरेक्टली ऐसे पेंट करना भी शुरू कर सकते हो, जिससे भी निकल जाएंगे। बट अगर आप शिफ्ट होल्ड करके डायरेक्टली करो तो काफ़ी ईजीली जो है हमारा काम जो है वो हो जाता है। तो किसी किसी अल्फ़ाबेट्स में ये दिक्कत देंगे, हर एक अल्फ़ाबेट में हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो इसी तरीके से आप इन्हें निकाल सकते हो। So basically you get the idea of how to do it. तो सेम वे मैंने जो पहले जी बनाया था उसे मैं ले लेता हूँ यहाँ पर, control C control V, okay. यहाँ पर इसे सेंटर में प्लेस कर देंगे एंड इसे एज अ मेन ऑब्जेक्ट हम यूज़ कर सकते हैं हमारे पोस्टर का। पर जैसा कि एग्जाम्पल में आपने देखा, मैंने यहाँ पर कुछ टेक्स्ट भी डाला हुआ है जो कि दिखने में काफ़ी कूल लग रहा है, नेस्टी ग्रिप्स, और यहाँ पर इस तरीके से ये इफेक्ट है। तो उसे क्रिएट करना भी बहुत ईजी है। मैं सिंपली टेक्स्ट टूल सिलेक्ट करूँगा और जो भी हमें टाइप करना है वो टाइप कर लेते हैं, सेम लाइक बिफोर, ठीक है। ऑल कैप्स को मैं बंद कर देता हूँ इस तरीके से, इसे बड़ा कर लेंगे एंड फिर वो एक्सट्रूजन टाइप इफेक्ट हासिल करने के लिए आपको बस एक चीज़ करनी है, आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, उसका कलर वाइट कर देना है और फिर इसका ब्लेंड मोड सेट कर देंगे एक्सक्लूजन पर, जिससे हमें ये बहुत ही कूल सा इफेक्ट मिल जाता है।
तो आप इसे जहाँ पर भी चाहो वहाँ पर रख सकते हो। मेरे ख्याल से यहाँ पर ये काफ़ी कूल लग रहा है, but make sure to play around with this technique. ये मैंने बस आपको एक बेसिक टेक्निक बताई है, इसे आप अपने हिसाब से जितना ट्राई करोगे, एक्सपेरिमेंट करोगे, उतना क्रिएटिव रिजल्ट्स आप जनरेट कर पाओगे। एंड फिर आखिर में मैंने कुछ डिटेल्स वगैरह ऐड किए हैं, तो यहाँ पर मैंने इनका बस एक ग्रुप बना के रखा हुआ है। बेसिक सिर्फ टेक्स्ट है और एक टेक्सचर है जो कि आपको मिल जाएगा। मैं लिंक दे दूंगा इन प्रोजेक्ट फाइल की, तो आप सेम प्रोजेक्ट फाइल्स डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। सेम के सेम बस कहाँ पर भी अपलोड मत कर देना, अपने हिसाब से थोड़ा सा क्रिएटिव बनना और क्रिएटिव चीज़ें क्रिएट करना। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट डिज़ाइन रेडी। अब बढ़ता है अगली डिज़ाइन की ओर। तो यहाँ पर मैंने सेम डॉक्यूमेंट साइज़ लिया है 2000 बाय 2000 पिक्सल्स का। यहाँ पर मैंने एक अल्फ़ाबेट टाइप कर दिया है। अगेन आप कोई भी लोगो या कोई भी अल्फ़ाबेट कुछ भी ले सकते हो। मेरा काम है बस आपको एक टेक्निक सिखाना, उस टेक्निक को आप कैसे यूज़ करते हो वो आपके हाथ में है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एस लिखा हुआ है। ये जो फॉन्ट है ये है Helvetica, one of my favourite font, और हम क्रिएट करेंगे एक स्लाइसिंग इफेक्ट। वैसे तो ये टेक्निक काफ़ी पुरानी है, बट मैंने सोचा मैंने कभी शेयर नहीं की है तो इस बार इस वीडियो में कर देता हूँ। हो सकता है कि जो लोग नए नए अभी बस जिन्होंने ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखना शुरू किया है उनके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल हो। तो हमें क्या करना है, लाइन टूल सेलेक्ट करना है, ठीक है। और इस तरीके से मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा कुछ ऐसे। स्ट्रोक ऐड करेंगे अराउंड मे बी eight pixels, eight pixel सही होगा। फिर यहाँ पर जाएंगे और सिलेक्ट करेंगे विद प्रोफाइल वन, जिससे हमें ये बहुत ही अच्छा सा एक विद मिल जाता है। इसे मैं भी थोड़ा सा और बड़ा कर दूंगा, ten pixels maybe, okay fine. And फिर मैं जाऊंगा, इसे सेलेक्ट करूंगा, जाएंगे ऑब्जेक्ट और एक्सपांड अपीयरेंस में, ओके। ऑल्ट क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से मैं प्लेस कर दूंगा। इन दोनों को ही मैं जैसे भी प्लेस करना चाहूँ वैसे कर सकता हूँ। तो यहाँ पर काफ़ी सही लग रहा है। फिर ऑल्ट होल्ड करेंगे और एक मैं कॉपी बनाऊंगा एंड मे बी यहाँ पर रख देते हैं एंड एक कॉपी यहाँ पर। और मैं अगर चाहूँ तो इन्हें छोटा बड़ा वैसे कर सकता हूँ, तो कुछ ऐसे एंड फिर एक कॉपी यहाँ पर, ओके। अब मैं क्या करूँगा, इन सारी चीज़ों को सिलेक्ट करूँगा और फिर यहाँ पर जाएंगे और शेप बिल्डर टूल सेलेक्ट करेंगे और फिर आपको ऑल्ट होल्ड करना है। ऑल्ट होल्ड करते ही आपका ये जो कर्सर है आप देख सकते हो, कर्सर के बाजू में एक प्लस आइकन है, वो माइनस में हो जाएगा। इसका मतलब मैं जहाँ पर भी क्लिक करूँगा वहाँ से ये चीज़ें डिलीट करेगा। मेक श्योर करो कि सारी चीज़ें सिलेक्टेड हो। शेप बिल्डर टूल सेलेक्ट करो और इस तरीके से मैं माइनस करते जाऊँगा यहाँ से, तो जो बीच का शेप है उसे डिलीट कर देगा। देयर वी गो. और फिर अगेन सारी चीज़ों को सिलेक्ट करना है, पाथ फाइंडर में जाना है और यहाँ पर करेंगे हम यूनाइट। अगर आपको पाथ फाइंडर या कोई भी पैनल यहाँ पर नहीं दिखता है तो आपको जाना है विंडोज़ में और क्लिक कर देना है पाथ फाइंडर पर और ये अप्लाई हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे डायरेक्ट सिलेक्शन टूल और जैसे ही मैं जूम इन करके इस पॉइंट पे जाऊंगा जहाँ पर हमारी चीज़ें कट हो रही है, यहाँ पर एक गोल सा डॉट मिल जाता है, तो उसे स्ट्रेच करेंगे जिससे हमें बहुत ही कूल सा एक इफेक्ट मिल जाएगा हमारे इस टेक्स्ट के लिए। सेम चीज़ यहाँ पर, कुछ ऐसे। तो देख रहे हो कि अगर हम रियल में किसी ऑब्जेक्ट को कट करेंगे तो स्लाइस होने के बाद अगर वो ऑब्जेक्ट कोई सॉफ्ट सा ऑब्जेक्ट रहा तो इस तरीके से उसके बोलते ना जो एलिमेंट्स है वो स्ट्रेच हो जाएंगे। तो वही इफेक्ट हम यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं इस तरीके से। सेम चीज़ मैं यहाँ पर भी करूँगा कुछ ऐसे। तो देख रहे हो कितना ज़्यादा मज़ेदार लग रहा है ये चीज़। सेम मैं यहाँ पर करूँगा कुछ ऐसे, फिर यहाँ पर भी, और बस आपको ये चीज़ करते जाना है। देख सकते हो कितना ज़्यादा कूल लग रहा है ये। और इस टेक्निक को ना आप बहुत सारी जगहों पर यूज़ कर सकते हो और इससे आपका जो टाइपोग्राफी है वो काफ़ी अच्छा दिखेगा आई थिंक। अब यहाँ पर एक दिक्कत हो गई है, जब मैं इस पॉइंट पे क्लिक कर रहा हूँ तो हमें वो राउंड एज बनाने का ऑप्शन है वो नहीं मिल रहा है। तो ऐसे सिनेरियोज में क्या कर सकते हो आप, मैं क्या करूँगा इसको सिलेक्ट करूँगा, अनग्रुप करूँगा, ठीक है, और फिर इसका डुप्लीकेट ले लूँगा यहाँ से एंड इसे हम रोटेट कर देंगे कुछ ऐसे एंड यहाँ पर प्लेस करेंगे। अभी के लिए मैं इसका जो कलर है वो कुछ और ले लेता हूँ ताकि हम डिफ्रेंशिएट कर पाए कि चीज़ें कहाँ पर प्लेस हो रही है। परफेक्ट। एंड फिर इसका ये वाला ऑब्जेक्ट मैं डिलीट कर दूंगा and we can just pick with the same black colour और ये हो गया हमारा डिज़ाइन रेडी। ओके, तो देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है। अगर आप चाहो तो इसे ऐसे कैसे यूज़ कर सकते हो, बट इसमें और थोड़े डिटेल्स ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करूँगा फिर से मैं लाइन टूल और यहाँ पर एक लाइन बना लूँगा कुछ ऐसे, विद अगेन इंक्रीज़ कर देंगे और जो कलर है वो मैं सेट कर दूँगा वाइट पर कुछ ऐसे। ओके, फिर थोड़ा सा मैं बड़ा कर सकता हूँ। So that is looking nice I think. और कुछ डुप्लीकेट्स मैं यहाँ वहाँ पर ऐड कर दूंगा जिससे ऐसा वो टेयरिंग टेक्स्ट वाला इफेक्ट आ जाएगा। अगर किसी चीज़ को हम फाड़ेंगे तो कुछ इस तरीके से उसके जो बीच बीच में से क्या बोलते हैं यार इस चीज़ को, चीरे पड़ते हैं <laughs> नॉट श्योर कि क्या वर्ड है उसके लिए, बट बहुत ही मस्त सा एक लुक मिल जाएगा हमें। और इसे काफ़ी रैंडमली मैं प्लेस कर रहा हूँ, आप जैसे चाहे वैसे प्लेस कर सकते हो। और ये हो गया हमारा फाइनल लुक रेडी। काफ़ी कूल लग रहा है। इनफैक्ट जो मैंने एग्जाम्पल के लिए प्रैक्टिस में बनाया था इससे भी ज़्यादा बेटर लग रहा है, तो इसकी जगह पे मैं वो ही ऐड कर देता हूँ, smart object, and there you go. हमारा जो पोस्टर है वो रेडी है। बेसिकली इस टाइपोग्राफी को आप अलग अलग वेज में यूज़ कर सकते हो। मैंने एक अल्फ़ाबेट लिया है, आप अपना लोगो ले सकते हो, एक पूरा टेक्स्ट ले सकते हो, पूरा नाम ले सकते हो एंड ये इफेक्ट के साथ बहुत कुछ क्रिएटिव कर सकते हो। आप अलग कलर्स भी यूज़ कर सकते हो। बाय द वे मैंने black and white monochrome theme के साथ जाने का सोचा था, but feel free to experiment with some colours as well. अब बढ़ते हैं हमारे सबसे एक्साइटिंग और इंटरेस्टिंग इफेक्ट की ओर, जो कि ये थर्ड वाला जो आपने देखा था हाफ टोन इफेक्ट, तो वो कैसे क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए मैं यही फाइल यूज़ कर सकता हूँ, या तो एक नई फाइल बना ही लेते हैं। ठीक है, two thousand by two thousand, इसे मैं नाम दे दूँगा हाफ टोन। ओके, अब इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले फिर से लाइन टूल सेलेक्ट करेंगे और इस तरीके से मैं शिफ्ट होल्ड करके एक लाइन बना लूँगा। ठीक है, स्ट्रोक्स बड़े कर देंगे अराउंड फाइव और maybe eight pixels is fine. And फिर हम क्या करेंगे, ऑल्ट होल्ड करके ना डुप्लीकेट लूँगा यहाँ पर कुछ ऐसे, और फिर मुझे कंट्रोल डी प्रेस करके रखना है, जिससे इस तरीके से लाइंस पूरे जो है वो बन जाएंगे। पूरी तरीके से इसे भर दूंगा इस पूरे डॉक्यूमेंट को। ठीक है, इसके बाद मैं इसे अगर चाहूँ तो बड़ा छोटा जैसा भी करना है, कंट्रोल जी प्रेस कर दूंगा ग्रुप करने के लिए, और ये लाइंस रेडी हो जाएंगे। फिर मैं जाऊंगा photoshop में, एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लेते हैं, फाइल न्यू डॉक्यूमेंट, एंड इसे भी मैं रख दूंगा two five six zero by two five six zero three hundred, आदत से मजबूर, एंड इसे भी नाम दे देंगे हाफ टोन। ओके, यहाँ पर मुझे जो भी अल्फ़ाबेट लेना है, जहाँ पर जैसे कि आपने देख सकते हो यहाँ पर मैंने टेक्स्ट डाला हुआ है, तो यही टेक्स्ट डाल लेते हैं। टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करूँगा, टाइप करेंगे रन, फुल कैप्स, और जो मैंने फॉन्ट लिया था वो था Dharma Gothic, one of my favourite fonts, I think ये वाला था। बड़ा कर देंगे और प्लेस कर देंगे सेंटर में। इसे राइट क्लिक करके मैं कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। ठीक है, फिर हमने जो इलस्ट्रेटर में ये लाइंस बनाए थे इन्हें सेलेक्ट करना है, कंट्रोल सी, photoshop में जाके control V, smart object, okay, and इसे मैं बड़ा कर दूंगा कुछ ऐसे, और चाहे तो मैं इसे रोटेट भी कर सकता हूँ। ओके, ठीक है, फिर हमें सेलेक्ट करना है इसे, इसे मैं रीनेम कर दूंगा लाइंस, एंड फिर मैं जाऊंगा filter, blur and Gaussian blur, इसे मैं ब्लर दे दूंगा अराउंड सिक्स पिक्सल्स का, प्रेस करेंगे ओके, एंड फिर रन टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, जाएंगे फिल्टर, ब्लर, गाउसियन ब्लर फिर से, और इसे मैं दे दूंगा ब्लर ऑफ अराउंड मे बी ट्वेंटी फाइव और समथिंग, ट्वेंटी फाइव ज़्यादा हो जाएगा, ट्वेंटी से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ओके। फिर हम जाएंगे एडजस्टमेंट लेयर्स में और ऐड करेंगे एक थ्रेशोल्ड इफेक्ट, एंड इस थ्रेशोल्ड इफेक्ट को यूज़ करके हम वो इफेक्ट जो है उसके साथ प्ले अराउंड कर सकते हैं। काफ़ी प्रोसीजरल प्रोसीड्रल इफेक्ट है ये, देख सकते हो। और आप जैसे भी चाहो आपके टेक्स्ट को भी मॉडिफाई कर सकते हो। अगर मैं चाहूँ तो इन्हें थोड़ा सा पास ले लूँगा कुछ ऐसे, कंट्रोल एस एंड ये यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। एंड इस इफेक्ट की सबसे बेस्ट चीज़ पता है क्या है, अगर मैं इस पर डबल क्लिक करूँ स्मार्ट ऑब्जेक्ट में, ये मुझे एक नया डॉक्यूमेंट मतलब उसी ऑब्जेक्ट का डॉक्यूमेंट यहाँ पर ओपन कर देगा इलस्ट्रेटर में, और इसमें अगर मैं कोई भी चेंजेस करूँ तो वो वहाँ पर अपडेट होंगे। जैसे कि अगर मैं स्ट्रोक पैनल में जाऊँ और डैश स्ट्रोक ऐड कर दूँ और फिर कंट्रोल एस कर दूँ तो वो अपडेट हो जाएगा photoshop में और हमें ये बहुत ही कूल सा लुक मिल जाएगा। एंड इसे हम थ्रेशोल्ड यूज़ करके जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। देख रहे हो कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो अगर मैं जाऊँ यहाँ पर कंट्रोल जेड करूँ एंड फिर अगर चाहूँ तो मैं जा सकता हूँ effect and let's go into warp and let's go into wave, थोड़ा सा इसे वेवीनेस दे देंगे। ओके, कंट्रोल एस, photoshop, यहाँ पर बहुत ही कूल लुक हमें देखने मिल जाता है। एंड फिर अगर आप चाहो तो इसकी ओपेसिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हो depending on the look that you want to go for, जिससे काफ़ी इंटरेस्टिंग लुक हमें देखने मिल जाता है। सेम चीज़ मैं लाइन की जो ओपेसिटी है या फिल है उसे कम ज़्यादा कर सकता हूँ। तो देख रहे हो कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग इफेक्ट है ये। और अगेन इस ये बस एक टेक्निक है, आप चाहो तो इसे अपने हिसाब से कोई और टेक्सचर वगैरह यूज़ कर सकते हो। अगर आप चाहो तो लाइंस की जगह पे कोई और इमेज ले लो, कोई और अलग काइंड ऑफ टेक्सचर ले लो, स्क्रैचेस वगैरह, एंड उसके साथ एक्सपेरिमेंट करो एंड आप क्रिएट कर सकते हो अपना कूल डिज़ाइन। अगेन मैं सेम चीज़ यूज़ करूँगा, यहाँ पर भी मैंने जो एलिमेंट्स यूज़ किए थे, ये दो elements, control C control V, and make sure करना है कि उसे मैं ऊपर ही रखूँ एंड फिर इस तरीके से सेंटर में इन्हें रख दूंगा और अभी के लिए कुछ ऐसे रख दूंगा। तो ये हो गया हमारा डिज़ाइन रेडी, दिखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। सो, ऐसी टेक्निक्स को यूज़ करके आप अलग-अलग अपने डिज़ाइंस बना सकते हो। And there you go, there you have your design ready. So that is all for today guys. कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो Dope Dope Motions और Nikhil Pawar पे। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.